बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम nursery class, welcome back once again. और मिस सदफ आपके सामने Cantab के वीडियो सेशन में और मैथ्स के सब्जेक्ट के साथ फिर आपके सामने हाजिर है। और आज जो हम लेसन करने लगे हैं, अपनी न्यू बुक स्टार्ट करने लगे हैं, तो I hope कि आप बहुत एक्साइटेड होंगे, क्योंकि मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ। और मेरी हैप्पी फेस से आपको पता चल रहा होगा कि I am full of energy today and I want you all to get along with me. So let's start with the lesson. आज हमारा लेसन नंबर वन है और पेज नंबर वन भी है। So teachers, I hope that you also have the lesson plan. You have seen the Power Powerpoint Presentation and the worksheet is also with you, which you can find in the description box below, uh, provided in the same video link. तो ये resources teachers आपने पहले से तैयार करके रखने हैं, क्योंकि ECCE के लेसन में हम जल्दी जल्दी जब Activity की तरफ मूव करेंगे तो मटेरियल आपके पास रेडी होना और इन हैंड होना बहुत ज़रूरी है ताकि आपका टाइम सेव हो सके। So let's move on and see what is the lesson about today. तो my dear children, प्यारे प्यारे बच्चों, लेसन नंबर वन के लिए अगर आप रेडी हैं तो आपने मेरी तमाम इंस्ट्रक्शंस को बहुत गौर से सुनना है, क्योंकि जो टीचर आपके पास क्लास में मौजूद हैं वो मेरी हेल्प कर रही हैं। जब मैं आपको कोई Activity करने का कहूँगी तो वो आपको हेल्प करेंगी और उस कॉर्नर में लेके जाएंगी या टेबल पे बिठाएंगी या कुछ चीज़ें देंगी। तो आपने मेरी और उनकी दोनों की बात सुननी है और अपनी Activity को कंटिन्यू करना है ताकि हम बहुत मज़े से सीख सकें। So let's start and see आज हम कौन सी स्किल्स करने लगे हैं, आज हम क्या सीखने लगे हैं और कैसे सीखने लगे हैं। तो ज़रा गौर से स्क्रीन पे देखिए, आपको छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे खेलते हुए नजर आ रहे हैं। आज हम स्पीकिंग, रीडिंग और राइटिंग करेंगे, यानी हम बहुत सारी बातें भी करेंगे और साथ-साथ कुछ लिखेंगे भी और कुछ पढ़ेंगे भी। और लिखेंगे पढ़ेंगे क्या, उसको रिवाइज करने के लिए मुझे ये बताइए कि क्या आपको पता है कि आज मैं आपके लिए लेसन कौन सा लेके आई हूँ। आज डियर टीचर्स हमारा expected learning outcome I hope आपके नॉलेज में है कि we are going to practice by recognizing, naming and differentiating between colours. ये प्ले ग्रुप का कॉन्सेप्ट है। जी जी बच्चों, मुझे याद है आपने पढ़ा था प्ले ग्रुप में, और जिनको नहीं याद उनको हम अभी याद करवा देते हैं, no problem. This was the page in your play group book जिसमें हमने कलर्स पढ़े थे। वैसे तो इसमें शेप्स भी हैं, लेकिन आज हम सिर्फ कलर्स को डिस्कस करेंगे। और प्राइमरी कलर्स कौन से थे, हम कौन से कलर्स को पढ़ के आए हैं प्ले ग्रुप में। हमने पढ़ा था red कलर, हमने पढ़ा था ब्लू कलर और हमने पढ़ा था yellow कलर। तो आज हम इन तीनों कलर्स को एक दफ़ा फिर से रिवाइज करने लगे हैं, क्योंकि कुछ हमारे न्यू फ्रेंड्स जिन्होंने हमें नर्सरी में ज्वाइन किया है उनको इन कलर्स का शायद ना पता हो। तो जिन जिन को पता है वो ज़रा मेरे साथ रहें, Activity में पार्टिसिपेट करें और उन बच्चों की भी हेल्प करें। So let's move on to the lesson. And dear teachers, text book के ऊपर जो, अ, स्किल्स हैं और जो एस एल ओ है, जो ई एल ओ है वो मेंशन्ड है, आप उसके ऊपर फोकस कीजिए और आज की Activity में हमारे साथ पार्टिसिपेट करें। तो तमाम बच्चे जल्दी से एक हैप्पी फेस बनाएं और स्क्रीन पर देख के बता सकते हैं आपके कौन-कौन से कलर्स आपको नजर आ रहे हैं, specially primary colours. Can you name them? This is Yellow, red, blue. ये एक और कलर है, पर इस पे हम फिर से बात करेंगे, लेकिन आज हम प्राइमरी कलर्स को डिस्कस कर रहे हैं। तो हमारे प्राइमरी कलर्स कौन से हैं जनाब? ज़रा गौर से बताइए, स्क्रीन पे देखते जाइए और मुझे इनके नाम दोबारा से बताइए। ज़रा लाउडली बोल के बताएं ताकि आपका जो फ्रेंड्स हैं नए उनको भी सीख लें। What color do you see on the screen right now popping up? It is red. This one is yellow, शाबाश। And the third one here is blue. अब किसको रेड पसंद है, किसको ब्लू पसंद है और किसको yellow पसंद है, ये आप अपने टीचर को बता सकते हैं। लेकिन अभी हम ये देखते हैं कि इन कलर्स के साथ हमने अब करना क्या है जनाब। आज इंटरेस्टिंग सी क्या Activity है मेरे पास आपके लिए। तो आप स्क्रीन पे जो तस्वीर देख रहे हैं, इस फ्रूट का नाम जानते हैं क्या है? It's an apple. Yes. तो एप्पल का कलर क्या होता है, इसका नाम जल्दी से बता दें। The apple is red in colour. कौन सा कलर है जनाब ये? Red colour. शाबाश। आपने घर में देखे होंगे ना एप्पल, लंच में भी लेके आए होंगे। तो ज़रा अगला कलर भी मेरे साथ रिपीट कर ले। स्क्रीन पे अब आपको क्या नज़र आ रहा है? एक छोटी सी पोएम जो हमने प्ले ग्रुप में की थी। So teachers, if you remember, please have a look at the screen and the poem is red is a stop sign, red is a rose, red is an apple and a funny clown's nose. ये पोएम हमने प्ले ग्रुप में भी की थी। तो टीचर्स आफ्टर the lesson ये रैप अप में हमने रिपीट करवानी है, सो आप इनसे प्रैक्टिस बाद में करवा सकते हैं। Next is big blue butterfly. शाबाश। तो इसका कलर क्या है? Blue. Yes, the colour is blue and there was a poem जो हमने प्ले ग्रुप में की थी। Blue is the ocean, blue is the sky, blue are the blueberries I put into pie. ये पोएम आपने याद करनी है और प्रैक्टिस करनी है और एक्शन के साथ सिंग करनी है अपने टीचर्स के साथ। And the third primary colour जो हमने किया था, जरा ये बताइए कौन सा फ्रूट आपको नजर आ रहा है? Yes, it is a bunch of bananas. And what is the color of banana? It's yellow. The name of the color is yellow. और इसकी जो छोटी सी पोएम हमने पढ़ी थी, किसी को याद है? Yellow is the star, yellow is the sun, yellow is the moon when the day is done. तो ये तीनों पोएम्स आपको आनी चाहिए। टीचर्स अगर आप चाहें तो चार्ट पेपर पे लिख के ये पोएम्स अपनी क्लासरूम में डिस्प्ले भी कर सकते हैं। तो अभी हम इन पोएम्स के बाद और कलर की दोबारा से रिवीजन के बाद जो Activity करने लगे हैं उसके लिए बच्चे जल्दी से खड़े हो जाएं और टीचर्स आप इनको ग्रुप्स में यानी तीन या चार के ग्रुप्स में मैथ के कॉर्नर में एंगेज करें। ये मैथ्स के कॉर्नर में जाएंगे जो कि कुछ देखने में ऐसा लगेगा जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें पड़ी होंगी जहाँ से उन्होंने क्या करके आना है। आपने बच्चों इस कॉर्नर में जाके प्राइमरी कलर के ऑब्जेक्ट्स निकाल के लेके आने हैं। ऑब्जेक्ट्स यानी मे बी टॉयज़ मिले आपको, मे बी फ्लैश कार्ड्स मिले, मे बी कोई कलर पेंसिल या क्रेयॉन मिले।
जो भी आपको इस कॉर्नर में प्राइमरी कलर्स का यानी red, yellow और ब्लू कलर के मिलेगा वो आपने लेके आना है। तो टीचर्स if you want आप ग्रुप्स को कलर भी असाइन कर सकते हैं कि एक ग्रुप जो है वो रेड लेके आए, एक ग्रुप ब्लू और एक ग्रुप yellow. सो जिस तरह आपको फैसिलिटेट होता है मल्टी कलर लेके आने दें या इंडिविजुअल कलर लेके आने दें, that is up to you, but have five to eight minutes ताकि तमाम बच्चे अपने कलर्स के ऑब्जेक्ट ले आएँ और अपनी टेबल के ऊपर बैठ जाएं और उसके बाद हम शेयर करेंगे कि उनको क्या मिला और मुझे क्या मिला। तो let's see what do we have for you in the maths corner. Yes my dear students, I hope कि आप अपने अपने टॉयज और अपने अपने ऑब्जेक्ट लेके अपनी टेबल पर आ गए होंगे और आपने अपनी टेबल पर सारी चीज़ें रख ली होंगी। तो क्या आपको ये नज़र आ रहा है कि मेरी इस टेबल के ऊपर भी कुछ चीज़ें हैं? हाँ जी, जितनी देर आप बिजी थे मैथ कॉर्नर में, मैं भी गई अपने मैथ कॉर्नर से और कुछ ऑब्जेक्ट उठा के लेके आई जो मुझे प्राइमरी कलर्स के लगे। What are the three primary colours? Let's repeat, yellow, red and blue. ये मेरे पास आइसक्रीम स्टिक थी, मैं वो जल्दी से ले आई। Then I found blocks, red, so let me line them up together, हम उनके ग्रुप्स बना लेते हैं। Red, blue, yellow. Then I found candles, ये जो हम बर्थडे केक पे लगाते हैं, red, yellow and blue. So I am gonna pluck them up and place them with my set. Now, I also found some bunch of toy cars. Now, in toy cars में से this one is more of red, this one is more of red, तो मैं इसको red family में लेके जाऊंगी। This one is more of blue, और भी colors हैं मगर चूंकि ये ज़्यादा blue है तो ये blue के पास, and these two are yellow, so I'm gonna put them here with the yellow color. ये B भी मुझको मिली और इसका कलर है yellow, so I'm gonna place it here with the primary color yellow. I also found a happy face, so the happy face is yellow, so it goes here with the yellow primary color set. So now I hope कि आपको red, blue, yellow primary colors recall हो गए होंगे। टीचर्स आप बच्चों की टेबल पे नज़र रखिए, देखिए उन्होंने अपने कलर्स के इस तरह सेट्स बना लिए ऑब्जेक्ट्स के। ये आज उनका ग्रुप वर्क है। इसके बाद हम इंडिविजुअल Activity करेंगे। Make sure that children are bring putting the right color in the right place with the right objects so that the identification and the revision of primary colors happens smoothly. So we will we will be back. आप कोशिश करें कि बच्चों से इस Activity को within time execute करवा लीजिए।
Now my dear children, once you are back from the maths corner, मुझे पता है आपको बहुत मज़ा आया क्योंकि जब मैं भी टॉयज़ ढूंढ रही थी और चीज़ें ढूंढ रही थी तो मुझे भी बहुत मज़ा आया था। तो अब जब आपने red, yellow और ब्लू कलर की आइडेंटिफिकेशन भी कर ली, रिवीजन भी कर ली, नाम भी रिकॉल कर लिए, तो I hope आपके जो क्लास में न्यू फ्रेंड्स हैं उनको भी इन कलर्स के नाम याद हो गए होंगे। तो जल्दी से आपस में शेयर करके बता दीजिएगा कि किसको कौन सा कलर पसंद है। भाई मुझे तो red कलर बहुत पसंद है। Alright, so let's see what do we have now. अब सब बच्चे जल्दी से अपनी अपनी सीट्स पर बैठ जाएं क्योंकि अब हम कुछ ऐसा काम करने लगे हैं जो कि हमारी बुक के पेज के ऊपर है। So let's see what do we have here. तो my dear children, teachers please this part of the page जिसमें कलर व्हील बना हुआ है उसमें मेंशन है कि आपने ब्लू, red और yellow कलर से इसको पेंसिल कलर से फिल करना है। टीचर्स प्लीज़ ध्यान रखिए कि बच्चे जो न्यू इनकमिंग है अगर वो पेंसिल के साथ कंफर्टेबल नहीं है तो उनको क्रेयॉन दे दीजिए, और जो बच्चे पेंसिल पकड़ सकते हैं उनकी हैंड ग्रिप डेवलप हो चुकी है तो उनको कलर पेंसिल दीजिए। लेकिन ये काम तमाम बच्चे अपनी बुक पे खामोशी से बैठ के करेंगे और इस कलर करने के बाद हम आगे बढ़ेंगे अपनी नेक्स्ट Activity की तरफ। Please take good time, आपको 15 से 20 मिनट भी हो सकता है लग सके क्योंकि छोटे बच्चे हैं और बड़ी पिक्चर है। तो let them finish it and then move on to the next activity. Meanwhile I will wait here for the for you to come back. तो जनाब सब बच्चों ने कलरिंग कर ली अच्छी अच्छी सी, जल्दी जल्दी से अपना कलर व्हील फिल कर लिया blue, yellow and red colour से। तो I hope teachers आपने वो बुक्स कलेक्ट करने के बाद उनको चेक करना है, उनको अच्छा अच्छा प्यारा प्यारा सा स्टार या हैप्पी फेस भी बुक पे देना है। And that is my message for you also कि सब बच्चों की कलरिंग बहुत अच्छी होगी और जिन बच्चों का कलर अभी भी थोड़ा सा लाइन से बाहर जाता है वो कोशिश करें कि उसको लाइन के अंदर अंदर कलर करें ताकि आपकी बुक नीट भी लगे और आपकी कलरिंग भी बहुत अच्छी हो जाए। तो अब हम क्या करने लगे हैं जनाब, अब हम जाने लगे हैं आर्ट कॉर्नर में। थोड़ी सी ड्राइंग और पेंटिंग भी तो करेंगे ना हम, क्योंकि उसके बगैर तो हमें मज़ा नहीं आता। तो हम कौन से कलर्स आज बच्चों रिवाइज कर रहे हैं? ब्लू, yellow, red. शाबाश, जिन्होंने मेरे साथ कलर्स के नाम बोले एक दफ़ा जल्दी से फिर बोल दें, ब्लू, yellow, red. और ये तीनों प्राइमरी कलर्स हैं। इनको हम प्राइमरी कलर्स क्यों कहते हैं ये नेक्स्ट लेसन में मैं आपको समझाऊंगी, लेकिन अभी आपने ये तीनों प्राइमरी कलर्स के नाम याद रखने हैं। तो इस प्राइमरी कलर की Activity आपके लिए आज क्या है, टीचर आपको देंगी कुछ पेंट्स, कुछ पेबल्स जिनको आपने पेंट करना है, क्योंकि आपकी बुक के भी आर्ट कॉर्नर पर ये Activity मौजूद है। तो आपने जब टीचर्स ये प्लीज़ ये मटेरियल रेडी कर लीजिए और बच्चों को दीजिए ताकि जो है वो हम इस Activity को प्रोसीड कर सके। और अभी मैं भी आपको थोड़ा सा कलर करके दिखाती हूँ कि ये प्राइमरी कलर्स को हमने पेबल में कलर कैसे करना है।
तो जनाब ये मेरी आर्ट वाली टेबल फिर से आ गई। अब इसमें मैं क्या करूँगी, I am gonna move my colours on the side, Jin objects को मैंने ढूंढा था, क्योंकि ये Activity तो हमने कंप्लीट कर ली और ये सब यहाँ पे कॉर्नर में हो गया। अब हमारी आर्ट Activity है जिसमें हमने पेबल को, पेबल क्या होता है, एक राउंड सा स्टोन होता है जो आपको गार्डन में आराम से मिल जाएगा। इसके सारे एजेस स्मूथ होते हैं, टीचर्स ने इसको साफ करके आपके लिए रखा होगा। तो हमने इसको पेंट करना है। किस तरह पेंट करना है, हम आज कौन से कलर्स करे हैं, primary colours blue, yellow and red. तो इसको मैंने पेंट करना है। ये पोस्टर कलर्स हैं जो टीचर आपको देंगी और साथ देंगी पेंट ब्रश। तो पोस्टर कलर्स को बच्चों यूज़ कैसे करते हैं, एक कप देंगी टीचर आपको जिसमें वो थोड़ा सा आपको पानी डाल के देंगी। चलें मैं आपको भी करके दिखाती हूँ क्योंकि अभी आपने ये करना है और अपनी टीचर को करके दिखाना है। सो थोड़ा सा पानी डालने के बाद याद रखिए आपने ये पानी पीना भी नहीं है और टेबल पे गिराना भी नहीं है। सो आर्ट का काम थोड़ा सा मेसी होता है, don't worry, लेकिन कोशिश करें कि अपने पास टिश्यू पेपर या न्यूज़पेपर रखें। So I, what colour do you want me to pick? I think I should pick red colour क्योंकि मुझे तो red कलर बहुत पसंद है। So I am going to first choose the red colour. I am going to dip my brush, आपको नज़र आ रहा है, little bit in the water, इसको थोड़ा सा हम वेट करेंगे, पेंट में इसको डिप करेंगे और हम अपने इस बोरिंग से पेबल को प्यारा सा red कलर करेंगे। इस काम को हम बहुत स्लो स्लो करेंगे, आराम आराम से करेंगे, आपको टाइम लगेगा, कोई बात नहीं, ये आपकी Activity है। आप चाहें तो एक ही पेबल के ऊपर बहुत सारे कलर कर सकते हैं। तो मैं इसको red कलर कर रही हूँ और उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा ब्लू भी करती हूँ ताकि हमारे सारे कलर्स एड्रेस हो जाएं, क्योंकि पेबल मेरे पास एक है। So I'm gonna make, give it some other color. Teachers, आपने ये Activity बच्चों के साथ सुपरवाइज करनी है ताकि बच्चे इसको अच्छी तरह से कर ले and let them enjoy it. बच्चों, आपने एप्रन्स भी पहनने हैं ताकि आपका यूनिफॉर्म या आपके कपड़े स्पॉइल ना हो। So there goes some blue and now I'm going to paint it with some primary color yellow. So let's see कि हमारा स्टोन अब कलर होने के बाद कैसा लगेगा। So there goes some yellow and I'm going to apply it on the edges. तो जनाब मुझे तो ये ऐसे कलर करना अच्छा लगता है, मैंने जल्दी जल्दी से इसको yellow भी पेंट कर लिया। सो I hope कि मेरा स्टोन जब तक ड्राई हो जाएगा इसके कलर्स बहुत अच्छे होंगे।
और ये मुझे बहुत अच्छा लगेगा। So I want you all to do this activity. आप अपनी मर्ज़ी से अपने पेबल में कलर कर सकते हैं। ये देखिए मेरा कलरफुल सा हो गया pebble and I will place it on my table as a decoration piece. आप चाहें तो इसको अपनी मामा के लिए भी घर पे लेके जा सकते हैं। So teachers carry on with the art activity, let them enjoy it, let them learn the primary colours and we will be back. हाँ जी, कैसी लगी आपको क्राफ्ट Activity? मज़ा आया? तो आपकी बुक के पेज पे जो Activity दी है वो इसीलिए दी है ताकि आपको आज पता चल जाए कि आज आपने आर्ट में कौन सी Activity करनी है। तो रोज़ आपके लेसन में जो जो भी Activity होगी वो आपके पेज पे यहाँ पे मेंशन होगी और आपकी टीचर ने उनको प्रिपेयर किया होगा। तो सारे दिन की आज इस Activity के बाद हम ज़रा अपना SLO यानी ELO repeat कर लें। टीचर्स प्ले ग्रुप में, नर्सरी में, केजी में SLO को ELO यानी एक्सपेक्टेड लर्निंग आउटकम कहा जाता है। इस लेसन के बाद आप उनसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं बस कि वो आपको प्राइमरी कलर्स के नाम बता सके या देख के पहचान कर सके, लेकिन याद रखें इसमें आपने उनको किसी भी किस्म का, अ, जो है इन्फोर्स नहीं करना। Let them learn with time. So the ELO for today was recognize, differentiate and name different colours. क्योंकि हम रिवीजन का लेसन कर रहे हैं, हम प्ले ग्रुप में ये कलर्स करके आए थे, इस वजह से आज हमने इस लेसन में बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं की, एक्टिविटीज़ के साथ हमने इसको रिफ़्रेश कर लिया। तो प्यारे बच्चों, अब जल्दी से अपना होमवर्क समझ लें आपने क्या करना है। होमवर्क आपके बुक के पेज पे ही दिया हुआ है, जहाँ पे मैंने लिखा है कि आपने घर जाके अपनी अलमारी में से प्राइमरी कलर्स के कोई ऑब्जेक्ट्स ढूंढने हैं। क्या करने हैं? प्राइमरी कलर्स यानी yellow, red और ब्लू में से आपको कुछ भी मिले, कोई टी शर्ट मिले, कोई सॉक्स मिले, आ, बाबा की टाई मिले, मामा का दुपट्टा मिले, वो आपने आइडेंटिफाई करना है और उनसे पूछ लेना है कि अगर वो आपको अलाउ करें तो उसको स्कूल ले आए ताकि स्कूल में ला के अपने फ्रेंड्स को भी दिखा सकें। So next is an extra practice worksheet. अभी आपने थोड़ी सी कलरिंग घर जाके करनी है। सो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर जो Worksheet है ये टीचर आपको दे देंगी। डियर टीचर्स, अगर आप Worksheet प्रोवाइड नहीं कर सकती तो आप ये शेप्स इनको, अ, पेज पे ड्रॉ करके दे दें, that is up to you, but the pictures must be for the primary colors. Like there is the picture of a sun, an apple and a ball. तो ये Worksheet इनको प्रोवाइड कर दे। बच्चों, आपने वो Worksheet कलर करके प्यारी सी स्कूल लेके आनी है ताकि टीचर्स को क्लास में लगाए और आपको स्टार भी दे। सो अब बढ़ते हैं रैप अप की तरफ, यानी अब हमारा लेसन ख़त्म होने लगा है। तो टीचर्स, आपने अब ये Activity करनी है कि तमाम जो अभी हमने पोएम्स red, blue और yellow की लिखी थी, आपने बच्चों को इकट्ठा करके उनसे वो एक्शन के साथ सिंग करनी है। पोएम यहाँ पे मौजूद है, Lesson Plan में भी मौजूद है, आप उसको देख सकते हैं और बच्चों के साथ इस Activity को रिपीट कर दी कीजिए। So I hope that you have enjoyed the lesson और मुझे तो बहुत मज़ा आया। नेक्स्ट लेसन में आपके साथ में सदफ फिर आएंगी नई एक्टिविटीज़ लेके, नए कलर्स लेके, और प्राइमरी कलर्स आपने बिल्कुल नहीं भूलने। Worksheet कीजिएगा और खूब इंजॉय कीजिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।